अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ परफेक्ट स्वीट डिश। जी हाँ, चॉकलेट और बिस्किट का केक, जिसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी चॉकलेट की, बिस्किट्स की, बटर की, फ्रेश क्रीम की और दूध की। एक पैन के अंदर मैंने four to five tablespoon butter को गरम कर किया है और उसके अंदर फिर मैंने हंड्रेड एम एल यानी कि five to six tablespoon भरकर फ्रेश क्रीम के ऐड कर दिए हैं। अब उसको बटर को और क्रीम को हमने अच्छी तरह पकाना है, लो हीट पर पकाना है, हाई हीट हाई हीट पर इसको नहीं पकाना। हल्का सा पकाने के बाद इसके अंदर five to six tablespoon chocolate add करनी है। मैंने इसके अंदर न्यूटेला चॉकलेट ऐड की है, आप कोई भी ले सकते हैं सकते हैं लेकिन कोशिश कीजिएगा जो भी चॉकलेट लें उसमें कैरमल ना हो और कोई नट्स ना हो, सिंपल चॉकलेट आप ले सकते हैं। और इसके अंदर four to five tablespoon देखें मैंने ऐड किए हैं, ज़्यादा भी आप कर सकते हैं। और इसके बाद फिर इन बटर को, क्रीम को और चॉकलेट को अच्छी तरह मेल्ट करना है, अच्छी तरह इसको पकाना है। हमने कम से कम दस मिनट तक, पाँच दस मिनट तक हम इसको पकाएंगे बिल्कुल, लेकिन लो हीट पर पकाएंगे। और फिर इसके अंदर मैंने थोड़ा सा इसको पतला करने के लिए मैंने इसके अंदर फोर टेबल स्पून जो है वो मैंने दूध के ऐड किया है। नॉर्मल दूध आप कोई भी दूध ले सकते हैं। देखें चॉकलेट मेरी तैयार हो चुकी है। अगर हम इसको हाई हीट पर पकाएंगे तो ये चॉकलेट जल जाएगी, तो इसलिए कोशिश कीजिएगा इसको आप लो हीट पर पकाएं या मीडियम हीट पर पकाएं। इसको अच्छी तरह हम पकाएंगे। देखें किस तरह इसकी तार सी बन रही है और ज़्यादा हार्ड नहीं करना है और इसको गरम गरम ही हमने सर्व करना है, यानी कि अपने डिश में डालना है। अभी एक डिश लेंगे, डिश के अंदर मैंने देखें इसको पहले हल्का सा बस हमने थोड़ा सा डाल चॉकलेट डालकर उसको हम चम्मच की मदद से आप इसको अच्छी तरह देखें मैंने मिक्स कर रही हूँ, उसका सरफेस जो है बस उसको सब हल्का सा कवर करना है। और फिर बाद में जो बिस्किट्स हैं उस वो एक्स्ट्रा मिल्क लेकर उसके अंदर फिर बिस्कुट को आपने डिप करना है मिल्क के अंदर और फिर पूरी डिश के अंदर आपने बिस्किट्स को इसी तरह फैला देना है। ये देखें अच्छी तरह आपने बिस्कुट को अच्छी तरह पहले दूध में आपने डिप करना है, फिर इसको आपने चारों तरफ अपने डिश के फैला देना है। ये एक लेयर हो गई है मेरी तैयार। इसके ऊपर आप क्रीम भी डाल सकते हैं, लेकिन क्रीम डालने से आपका जो है बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगा। अब ये दूसरी लेयर देखें मैं बना रही हूँ। ये दूसरी लेयर मैंने ऊपर पहले चॉकलेट डाल दी, फिर दूसरी दोबारा से बिस्किट को हमने देखें दोबारा मैंने दूध के अंदर डिप किया है और दूध डिप करने के बाद फिर दोबारा मैं पूरी डिश के ऊपर इसको कवर कर दूँगी। और फिर दोबारा से ये देखें, मेरी दूसरी लेयर भी तैयार हो चुकी है। अब इसको अच्छी तरह मैं कवर करूँगी। अब मेरी थोड़ी सी चॉकलेट बच गई है और बिस्किट भी बच गए हैं, तो मैंने दोबारा से इसकी थर्ड लेयर इसकी तैयार कर करूँगी। जब आप इसकी थर्ड लेयर तैयार कर लें तो उसके अंदर, उसके ऊपर फिर आप टॉपिंग के लिए आप क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं और चॉकलेट तो ऑलरेडी आप डाल ही देंगे, लेकिन उसके ऊपर आप फिर क्रीम भी एक्स्ट्रा डाल सकते हैं, जिससे केक जो है बहुत ही मज़ेदार हो जाएगा। लेकिन उससे ये है कि आपका जो केक है वो थोड़ा सा हैवी, खाने में बहुत हैवी हो जाएगा, तो मैंने तो नहीं डाली है, अगर आपका दिल है तो आप डाल सकते हैं। इसके बाद देखें जो बिस्किट मेरे बच गए थे उसको आप, यानी कि मैंने अपने ग्लास की मदद से उसको थोड़े से पीस लिया है। ज़्यादा बारीक पाउडर पाउडर सा नहीं करना है, बिल्कुल हल्का सा बस पीस वो किया है मैंने, मिक्स कर दिया है। अब इसको जो बिस्किट बच गए थे इसको मैंने ऊपर कोटिंग कर दी है उसके ऊपर, और देखें कितना खूबसूरत लग रहा है। इसको आप फ्रिज में दो से तीन घंटे के लिए आप रखें और फिर इसको सर्व करें। या बहुत ही मज़ेदार डिश है, बहुत आसान है, मेहमानों के आने पर आप इसको झटपट बना सकते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।